दोस्तों 2023 में रिलीज़ हुई फिल्म OMG 2 के director they Amit Rai. इस फिल्म में akshay kumar, pankaj tripathi और यामी गौतम Dhar जैसे kalakaaron ने काम किया है। आईएमडीबी ने इसे रेटिंग दी है 10 में से 7.6 और बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों video को लाइक, शेयर और channel को subscribe ज़रूर kariyega, क्योंकि इस channel पर फिल्मों से जुड़े ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। इस फिल्म का Total budget था 50 करोड़ रुपए और इस फिल्म ने टोटल 222 करोड़ रुपए कमाए थे। इस फिल्म को सेंसर बोर्ड द्वारा ए सर्टिफिकेट दिया गया था। यह फिल्म पूरी दुनिया में 2023 की 10वीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्म थी। फिल्म के लिए akshay kumar ने कोई फीस चार्ज नहीं की थी। pankaj tripathi ने 5 करोड़ रुपए, यामी गौतम ने 8 करोड़ रुपए, अरुण गोविल ने 50 लाख रुपए और गोविंद नामदेव ने 40 लाख रुपए की फीस चार्ज की थी। director Amit Rai पहले फिल्म की स्क्रिप्ट लेकर फिल्म मेकर करण जौहर और आशुतोष गोवारिकर के पास गए थे, लेकिन दोनों ने ही फिल्म को रिजेक्ट कर दिया था। akshay kumar को उनकी स्क्रिप्ट पसंद आई, इसलिए वो फिल्म करने को राज़ी हो गए थे। फिल्म में कांति शरण मुदगल का किरदार करने वाले pankaj tripathi को जब यह फिल्म ऑफर हुई थी तो उन्होंने समय ना होने की वजह से फिल्म करने से मना कर दिया था। फिर बाद में जब दोबारा उनसे पूछा गया तब ऑफ़र एक्सेप्ट करने के लिए उन्होंने किसी तरह अपने शेड्यूल में 55 दिन फिल्म के लिए निकाले थे। director Amit Rai को pankaj tripathi का नाम akshay kumar ने ही सुझाया था। यह फिल्म साल 2012 में आई OMG की सीक्वल थी, जिसमें akshay kumar के साथ परेश रावल भी लीड रोल में थे। इस फिल्म में भी परेश रावल को रोल ऑफर हुआ था, लेकिन उनको फिल्म की कहानी पसंद नहीं आई थी, इसलिए वो इसका हिस्सा नहीं बने। director Amit Rai को यामी गौतम का नाम akshay kumar ने ही सुझाया था। यह फिल्म यामी गौतम की कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के बाद थिएटर में रिलीज़ होने वाली पहली फिल्म थी। आखिरी फिल्म जो उनकी थिएटर में रिलीज़ हुई थी वो 2019 में आई बाला फिल्म थी। फिल्म में एक्टर अरुण गोविल ने भी स्कूल प्रिंसिपल का किरदार निभाया है। अरुण गोविल के बारे में पहले अफवाह ये उड़ी थी कि वो फिल्म में भगवान राम के किरदार में आने वाले हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस फिल्म को सेंसर बोर्ड द्वारा ए सर्टिफिकेट दिया गया था। सेंसर बोर्ड के साथ काफ़ी चर्चा के बाद फिल्म मेकर्स ने फिल्म में लगभग 25 बदलाव किए थे, जिसके बाद फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिया गया था। फिल्म में akshay kumar का किरदार मूल रूप से भगवान शिव का था, लेकिन फिल्म का सब्जेक्ट सेक्स एजुकेशन होने की वजह से सेंसर बोर्ड ने उनका रोल भगवान शिव के दूत में बदलने के लिए कहा था। फिल्म मेकर्स ने फिल्म को यूए सर्टिफिकेट दिलवाने की भी कोशिश की थी, लेकिन सेंसर बोर्ड यूए सर्टिफिकेट देने से पहले फिल्म में कई सारे कट्स की मांग कर रहा था, जो फिल्म मेकर्स नहीं चाहते थे। फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिए जाने की वजह से pankaj tripathi के बेटे का रोल करने वाले आरुष वर्मा खुद ही फिल्म नहीं देख पाए थे, क्योंकि वो फिल्म की रिलीज़ के वक्त 17 साल के थे। फिल्म तब विवादों में आ गई थी जब महाकालेश्वर मंदिर के पुजारी महेश शर्मा ने मंदिर में फिल्माए गए सीन्स को फिल्म से हटाने की मांग की थी।
उनका कहना था कि सेंसर बोर्ड ने film oh my god 2 को ए सर्टिफिकेट दिया है। यह सर्टिफिकेट उन फिल्मों को दिया जाता है जिनमें एडल्ट कंटेंट होता है। फिल्म में कुछ दृश्य थे जो महाकाल मंदिर में फिल्माए गए थे, जिन्हें हटाया जाना चाहिए क्योंकि वो दर्शकों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचा सकते हैं। अगर उनकी मांग पूरी नहीं हुई तो वो पूरे देश में विरोध प्रदर्शन करेंगे। फिल्म की वजह से उल्हासनगर एजुकेशन सोसाइटी ने अपने करिकुलम में सेक्स एजुकेशन को जोड़ दिया था। उल्हासनगर एजुकेशन सोसाइटी इस फिल्म से प्रेरित होने वाली पहली संस्था थी। फिल्म को बेस्ट स्टोरी का फिल्मफेयर अवार्ड भी मिला था। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.